नमस्कार दोस्तों, प्यूरेस बॉक्स में आप सभी का सौगत है, आज के अपने इस वीडियो में हम एक IPO को रिव्यू करने वाले हैं, जो की कुछी दिनों में मार्केट में आने वाला है, जिसका नाम है TCNS Clothings Limited, इस वीडियो में हम इस IPO का डिटेल रिव्यू करके कि इस कंपनी के बारे में जानेंगे कि कौन सा कारूबार ये कंपनी करती है, इसके financial status क्या है, इसका revenue क्या है, इसके valuations क्या है, और आखिर में हम इसका grey market price यानि कि GMP के साथ साथ हम ये पता करने की कोशिस करेंगे कि अगर इस IPO में आप apply करते हैं, तो आपको listing gain होने की कितन की संबावना बन जाती है, तो चलिए शुरू करते हैं, तो सबसे हले तो मैं आपको IPO की timeline के बारे में बताना चाहूंगा, तो इस IPO की जो opening है वो 18 July 2018 से होने वाली है, इस IPO में apply करने की जो last date रहेगी, वो 20 July की निधारित की गई है, IPO के बारे में आपको allotment हुआ है या नही हुआ है, इसकी जानकरी 25 July तक आपको पता चल जाएगी, in case किसी को अगर allotment नहीं होता है, तो उसका जो पैसा है, वो उसका account में refund कर दिया जाएगा 26 July तक, और इस IPO की जो listing है, exchange के अंदर, वो 30 July से शुरू हो जाएगी, यानि कि 30 July से आपकी normal trading start हो जाएगी, अगर आपको allotment हुआ है, और आप listing gain ले करके निकलना चाते हैं, तो अपने sales जो है, आप 30 तारीक को बेच करके निकल सकते हैं, अब अगर इस IPO के basic details के बारे में मैं आपको बता हूँ, जिसमें सबसे पहले इसका issue size जो है, वो बताता हूँ, तो issue size जो इस IPO को है, वो 1125 करोड रुपे का issue size है, इस IPO के लिए, इसमें जो face value set की गई है, वो 2 रुपे पती equity share का face value रहेगा, वहीं अगर हम price band की बात करें, तो 714 यानि कि 714 से लेके 716 रुपीज का इसका price band set किया गया है, वहीं lot size जो है, वो 20 shares का एक lot रहेगा, यानि कि अगर आप एक lot अपलाई करते हैं, तो आपक 14,320 रुपीज आपको block करना होगा, अपने account की तरफ से, और इसकी जो listing है, वो BSC और NSC दोनों ही exchange में हो जाएगी, दोस्तों आपको एक और बात बताना चाहूँगा, मेरा एक telegram का channel भी है, जिसमें मैं stock market से related, जो भी updated news मुझे पता ज़लते हैं, मैं सुबही 9 बजे से पह मुझे वीडियो में comment करके भी मेरे चैनल का link मुझे से पहुँच सकते हैं, अब आगे चलिए इस company के बारे में हम देखेंगे कि आखिरकार company क्या काम करती है, किस तरीके की company उसके products क्या है, वो सारे details हम आगे चलके discuss करने वाले हैं, तो सबसे हले तो इस company की सरुवात मैं ब कपडो के sector से, जिसमें यह लोग काम करते हैं, इस company का design करने का, उनको manufacturing करने का, उनको marketing करने का और साथी साथ retailing का जो branded apparel से रहते हैं, specifically women's के जो कपडे होते हैं, ladies के जो कपडे होते हैं, उनको design, manufacturing and marketing करने का काम यह company करती है, यह जो company है, इंडिया की largest women's branded apparel company है, in terms of अगर ह जो आउटलेट रहते हैं उससे साबसे जो कंपनी हैं इंडिया की लीडिंग और सबसे अच्छी बड़ी कंपनी में से मानी जाती है यह जो सर्वे या फिर यह जो बात बताईगी थी टेक्नो पैक के द्वारा बताईगी थी उन्होंने ऐसा बताया था कंपनी करेंटली सबसे अच्छी कंपनी बन के आई हुई है इनके जो प्रोडक्स हैं वह सिरफ रिटेलर्स के पास नहीं बेचें जाते हैं यह वेबसाइट के दुरू भी बेचे जाते हैं रोग ए साही लोग अपने रिविनू को जनरेट करना शुरू कर चुके हैं अगर इनके distribution channel की बात करें तो company जो है अपने लगबग 465 exclusive brand outlet है इस company के बाद जहां से अपने product को sale करते हैं 1469 इनके large format store outlets है जिसमें पेंटलून और इस तरीके के stores जो है वो count होते हैं लगबग 1522 इनके multi brands outlet है और इनके जो outlets हैं वो currently 31 states में इंडिया में available हैं तो यानि कि इनका बहुत ही अच्छा reach है इन्डिया के almost हर states में इन्होंने अपने जो presence है वो इस्थापित करके रखा हुआ है वो इस company के लिए एक अच्छी चीज़ बनके आती है सिफ इंडिया में ही नहीं इंडिया के बाहर भी इनके product जो हैं वो जाते हैं जैसे कि Nepal, Sri Lanka and Morrisis ये तीन ऐसी country हैं जहां पे इनके जो product हैं वो जाते हैं इनका जो presence है इंडिया में नहीं इंडिया के बाहर भी अच्छा कासा इनका presence बना हुआ है अब अगर हम इनके product portfolio के बारे में देखे कि इनके product में किस तरीके की चीज़े आती हैं तो इनका जो product portfolio है उसमें top wear, bottom wear, draps, combination, sets and accessories जैसी चीज़े आती हैं इनके जो word wear requirement रहते हैं इंडियन गुवमेंट्स के या निकी उनके कपड़ों की जो requirement होती है जिसमें day to day या everyday जो कपड़े पहने जाते हैं या casual wear हो गए या फिर जो काम करने जाते हैं workplace वाले wear हो गए वो या occasional wear हो गए तो उस तरीके के कारोबार या उस तरीके के कपड़े बना करके या seasonal वाले जो कपड़े होते हैं वो इनके बनाते हैं कि अगर large format stores बोलें जिसमें की pantaloons आते हैं सौपर स्टॉप्स आता है या lifestyle आते हैं वहाँ पे अपने product को बेचते हैं और online retailers की बात की जाए तो मैंतरा जबांग Amazon जैसे company के साथ इनका tie-up है वहाँ पे इनके product किया है जिसमें पहला brand है डबलू brand से बोला जाता है जो की एक premium brand है जो की target करता है women's के casual and work wear को इस brand को जो है most admired fashion brand का category में रखा गया था women's Indian wear जो की इंडिया का fashion forum था उसमें इनको continue 3 साल से ये category में यो लोग बने हुए हैं सबसे अच्छा करके जो की 2015 चले के 2017 तक इनका नाम उस list में आया था second जो है वो है orilla जिसके अंदर ये contemporary ethnic wears जो है वो brand आता है जिसके तुरू अगर revenue growth की बात की जाए तो लगवग 70% CGAR से इनका जो revenue है 2013 से 2017 तक grow हुआ है जो की एक बहुत ही अच्छी चीज है और wishful करके इनका तीसरा brand आता है जिसमें premium occasion wear आ जाते हैं जिसका जो revenue है लगवग 66% से grow हुआ है 2013 से लेके 2017 के बीच में तो ये तीनों ही एक ऐसे brand है जिनके अंदर ये company काम करती है अब अगर इस company के हम positive की बात करें जो कि आने वाली दिनों में हो सकती है तो जैसा मैंने सबसे पहले बताया कि इनका जो brand है वो बहुत ही अच्छा है तीन brand इनके अंदर एक काम करते हैं और सिफ online नहीं offline हर जगे से इनको revenue आता है इनका जो presence है वो बहुत ही अच्छा बना हुआ है इनका जैसे मैंने आपको आता है कि पूरे इंडिया में लगवर 31 स्टेट्स में इनके प्रेसंस है तो पैन इंडिया प्रेसंस है multi-channel distribution network के तुरू इनका जो product है वो सेल होता है तो वो भी इनके लिए एक अच्छी चीज है rich product portfolio है wide range of design है fits है तो भी इनके लिए है अच्छी चीज है तो ये कुछ चीज़े हैं जिनकी वेश से इस company को एक आने अले दिनों में अच्छा beauty है वो हम को नजर आता है या फिर आप बोल सकते इनके जो growth है वो अच्छी हो सकती है अब अगर हम इनके IPO के objective के बात करें कि आखिर कर ये IPO क्यों लेकर आना चाते हैं तो उनका कोई basic उद्देश से नहीं है सिर्फ listing का benefit लेना चाते हैं ये offer for sale है जो इनके current sale holder है और वो निकलना चाते हैं उनके लिए ये रहेगा जो भी इस IPO के पैसा generate कर रहे हैं वो अपने business में नहीं लगाने वाले हैं ये लोग लिए अभी इस company के financials को देखते हैं कि आखिर कर किस तरीके से financially ये company perform कर रही है profit में है, loss में है या किस तरीके का इसका performance है तो उसके लिए मैं आपके सामने इस company का पिछले 4-5 सालों का data लेके आया हूँ जिसमें आप देख सकते हैं revenue अगर FY14 से लेकर FY18 के तरफ देखेंगे तो हर साल year on year इनका जो revenue है वो continue grow हुआ है लेकिन अगर हम net profit की तरफ देखते हैं तो वो भी अच्छा grow हुआ है लेकिन FY16 में इनको एक loss इन्होंने दिखाया था लेकिन currently जो FY18 था उसमें बहुत ही अच्छा profit इनके पास आके दिखाया गया था लगवग 100 करोट के आसपास का इन्होंने profit FY18 में दिखाया था अब अगर इसी financial data के इसाब से हम इनके valuations को निकलने के कोशिज करें तो इनका जो earning per share निकल के आता है वो 15.36 रुपीज का निकल के आता है और उसी के base पे अगर हम इनका PE ratio निकलने के निकल के देखें यानि की price to earning ratio अगर हम देखते हैं तो वो लगबग 46.6 का आता है अगर हम return on net worth देखेंगे तो वो भी लगबग 22.7% की निकल के आती है और अब इन्ही valuations के base पे अगर हम इनका peer comparison करके देखते हैं कि इनके कौन-कौन सी competitor company currently market में available है और उनके comparison में कंपनी कहां stand करती है तो currently listed जो companies हैं उसमें अधित्य बिर्ला फैसन एंड रिटेल फ्यूचर लाइफस्टाइल फैसन एंड केवल केरन क्रोटिंग लिमेटेड यह कुछ एक company है जो की लिस्टेट है अगर इनका पी comparison या EPS comparison करके देखिया earning per share का हिसाब से तो यह second number की company निकल के आती है जिसका earning per share जो है वह अच्छा है earning per share हमेशा ज़्यादा होना चाहिए तभी आपको ज़्यादा profit हो सकता है पी रेशियो अगर हम price to earning की बात करेंगे तो वह भी इसका almost second number पर आता है पी रेशियो जितना सस्ता रहता है जितना कम रहता है उतना हम बोलते हैं कि सस्ते valuations पर currently code कर रही है और अगर हम return on net worth देख है वो बहुत ही attractive निकल के आते हैं तो इस वाए से यह जो company है इन parameters के इसाब से long term के लिए एक अच्छी company बन सकती है आपके portfolio में जगे बना सकती है जो कि आने वाले सालों में आपको अच्छा return दे सकती है इन parameters से हमको यह चीज तो समझ में आ जाती है अब जो है most awaited question के बार मैं उनको जानकारी पता चलती है gray market price से यानि की gmp से so currently इस stock का या इस IPO का जो gray market price है वो 20 से 24 रुपे के बीच में चल रहा है जो की depend करता है market की condition के उपर अगर market की condition अच्छी आ जाती है या इसके favor में कोई policy आ जाती है जैसे कि कल एक साम को policy अनॉंस वी थी तो वो इसके favor मे इसाब से आप क्योंकि इसका lot size है वो भी 20 का ही है तो आपको listing day के दिन currently 400 रुपे तक का gain इस IPO के तुरू मिलने की संभावना बन जाती है लेकिन जैसा है मैंने बता है कि gray market price जो है वो time के इसाब से change होता रहता है क्योंकि geopolitical condition या फिर market की जो condition है उसके उपर इसका price जो है का gain के लिए apply करना चाते हैं तो ही apply कीजेगा अगर आपको इसका latest gray market price जानना है तो आप मुझे twitter पे भी पूँच सकते हैं वीडियो में comment करके भी पूँच सकते हैं या फिर आप मेरा telegram का channel भी join कर सकते हैं जहां पे मैं daily इसका gray market price अप्डेट करता रहूँगा मेरा tutor और telegram का जो link है मैं वीडियो के description में दिया हुआ है आप वहाँ से जाकर कि भी मुझे join कर सकते हैं as a disclosure बताना चाहूँगा जो भी information मैंने इस वीडियो में provide किये वो सिफ educational purpose और information sharing purpose के लिए आपके साथ मैंने share किया है मैं किसी को भी recommendation या suggestion नहीं दे रहा हूँ कि आप करें अगर मेरी DOE information आपको useful लगती है तो एक बार आप अपनी तरफ से भी research करें या फिर अपने किसी भी trusted stock broker से या फिर financial advisor से एक बार discussion करने के बार इस IPO में अपनी कोई भी position बनाने का फैसला लें